नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anjana Chauhan. दोस्तों, जिस तरीके के डाई देख रहे हो ना, बिल्कुल सेम ऐसे ही बनेगी अगर आप इसी तरीके से बनाते हैं जैसे आज मैं आपको बताने जा रही हूं। आपके एक एक बाल दोस्तों जो सफेद हो चुके हैं ना, काले होंगे, ठीक है। बहुत ही अच्छी तरकीब से बताने जा रही हूं, काफी मेहनत करी है, बहुत मेहनत लगी, लेकिन जो बन के तैयार हुआ ना तो विश्वास ही नहीं हो रहा था, ठीक है। बस मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी लास्ट में, अगर आपको मेरी मेहनत दिखे और मेरा काम अच्छा लगे तो ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, उम्मीद ये करके कि ये लेडीज आगे चल के काम अच्छा करेगी और अच्छी वीडियो मेरे लिए लेकर आएगी, तभी, ठीक है। रिक्वेस्ट ही कर सकती हूँ। अनार का छिलका लेना है, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इसमें आयरन पाया जाता है, लोहे से भी ज्यादा इसमें आयरन पाया जाता है। अनार का एक दो छिलका अगर आप छोले में डाल दीजिए ना तो पूरा देखेंगे छोला एकदम काला पड़ जाता है, ठीक है। जैसे आंवला डाल दो तो काला हो जाता है ना, वैसे ही इसका डाल दीजिए तो एकदम काला पड़ जाता है। इसमें इतना ज्यादा आयरन पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, विटामिन सी पाया जाता है। आपके बालों को, सफेद बालों को ये काला कर सकता है। और ऐसी ऐसी remedy आगे डालने जा रही हूं ना कि दिल खुश हो जाएगा, एक मिनट के लिए भी आप बिल्कुल बोर नहीं होंगे मेरी वीडियो में। इसको छोटा छोटा दोस्तों आपको काट लेना है, बहुत ही अच्छी चीज होती है। आप जो है जब कम उम्र रहा करें ना बच्चों के, तो ऐसी remedy उनको लगाना शुरू करें, क्योंकि अब हम लोग क्या करते हैं, अब लोग कहते हैं क्या कहाँ बाल जल्दी से कहाँ सफेद बाल काले हो जाते हैं। भाई अगर आप 60 साल के हो गए हो, 50 साल के हो गए हो, अब सारे बाल सफेद हो चुके, डाई लगा लगा के आदत पड़ गई है, तो अब एक बार में सोचो कि एक बार में लगाया पूरे बाल काले हो जाए, नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन नेचुरल में टाइम लगता है, लेकिन जब होता है तो भाई होता ही है। अब लीजिए एक चुकंदर। चुकंदर में तो जानते हैं, किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि कितना अच्छा कलर ये आपके बालों में दे जाता है। विटामिन सी भर भर के होता है, इसमें आयरन भर भर के होता है, बहुत ज्यादा, ठीक है। इससे बाल आप हमेशा नेचुरल तरीके से काला करना सीखें, जैसे नेचुरल ये है चुकंदर है, चाय पत्ती है, कॉफी है, ऐसी चीजें यूज किया करें। अब मेथी भीगी हुई है, बहुत ही अच्छी तरीके से भीगी हुई है, मतलब एक दिन और एक रात पूरा मैंने मेथी को भिगोया। देखिए इस तरह से दबा रही हूं, बिल्कुल ये पिच्ची हो जा रही है, ठीक है। इसी तरीके से आपको भी भिगोना है कि मेथी अच्छी तरीके से दोस्तों भीग जाना चाहिए। मेथी में बहुत ज्यादा कैल्शियम होता है, बहुत ज्यादा इसमें आयरन पाया जाता है, बहुत सारे विटामिन ये आपके बालों में छोड़ जाता है, ठीक है। बालों को ताकतवर बाहुबली बनाता है मेथी, बल, बाल को लंबा, सिल्की, घना, जो कुछ अगर आप कोई भी चीज बालों के चाहते हैं वो मेथी दे सकता है। अब इसमें जो, जो मेथी भीगी है ना, 2 चम्मच भिगोया था मैंने, अच्छी तरीके से भिगो लीजिएगा। अगर का-, टाइम कम है तो गर्म पानी में भिगोएंगे ना तो बहुत जल्दी ही भीग जाएगा। अब इसमें अनार का जो छिलका काटे हुए थे उसको इसी में डाल दीजिए, चुकंदर जो काटे हैं वो भी इसी में डाल दीजिए, ठीक है।
अब इसमें क्या किया जाएगा, थोड़ा सा पानी डाला जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डाला जाएगा, एक गिलास पानी इसमें डाल दीजिएगा। अब आपको इसको क्या करना है, बहुत ही ज़्यादा बारीक आपको पीसना होगा, ठीक है। थोड़ा चला दीजिएगा तो बारीक पिस जाएगा। ये देखिए इस तरीके से पिस गया है। अब इसको दोस्तों छन्नी से मत छानिएगा, छन्नी से टाइम भी लगता है और मैं नहीं चाहती कि थोड़ा बहुत भी कण आए। आप कपड़े से छानिए, ठीक है, कपड़े से छानिए और बहुत जल्दी एक बार में ही सब कुछ आराम से काम फटाफट हो जाता है, ठीक है। इसी तरह से करके आप इसको छान लीजिएगा। वीडियो पूरी देखिएगा दोस्तों, वीडियो बहुत अच्छी मैंने बनाई है और मैं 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 अपने काम से खुद ही मैं बहुत खुश हो गई कि वाह क्या कमाल की डाई बन के तैयार हुए, नेचुरल, वो भी नेचुरल, ठीक है। अब इसका रसा, इसका जो रस है ना, उसको पूरा जूस मतलब निकाल लीजिए छान के, दब दबा दबा के दबा दबा के छान लीजिएगा, क्योंकि मुझे चुकंदर का तो नहीं, लेकिन भाई मेथी वेस्ट होती है तो बड़ी तकलीफ होती, मेथी की बड़ा ही लगाव मुझे मेथी से है, क्योंकि मेथी जो कमाल आपके बालों में करता है ना, शायद कोई चीज कर सके, ठीक है। बाहुबली बनाता है, मेथी है, प्याज है, ऐसी चीजें, ठीक है। चुकंदर कलर देता है, चुकंदर आपके बालों में मजबूती तो देता है। ये चुकंदर खाने से खून कितना बढ़ता है, जब शरीर में खून बढ़ सकता है तो भैया बाल क्या चीज है, ठीक है, बाल भी बढ़ेंगे, बहुत तेजी से बढ़ेंगे। अब देखिए कितना फाइन पानी इसका बन के तैयार हुआ है, एकदम मतलब स्टिकी स्टिकी सा है, ठीक है। मेरी तबीयत कम ठीक है तो बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी मुझे, तो मैं इनर उनर पहन के आज काम कर रही हूँ दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये पानी कौन सा है, ये आंवला, जो आंवला होता ना, हरा आंवला, उसको मैंने पीस के इस जो लोहे के बर्तन में है, दो, दो दिन तीन दिन पहले इसी में डाल के पानी डाल के इसको भिगो दिया था। अब इसका क्या ही कलर आया है, ठीक है, बहुत ही अच्छा इसका कलर आ गया दोस्तों। ये देखिए ये आंवला है, फ्रेश आंवला है मतलब है, तो इसको मैंने क्रश किया था, क्रश करने के बाद थोड़ा सा पीस लिया था पानी डाल करके, उसके बाद ये लोहे के बर्तन में मैंने डाल दिया था और ये बहुत ही अच्छी तरीके से दो दिन हो गए हैं, तीन दिन हमें लगा हो गए हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से आंवला ने अपना कलर आयरन के साथ मिलकर छोड़ दिया है। ये पानी नहीं, बालों के लिए अमृत है, समझ लीजिए। बाल काला करेगा, मजबूत करेगा, हेल्दी करेगा। लंबे बाल की ख्वाहिश जिसको है वो आंवला के तरफ तो भाई आ ही जाओ। अब आंवला नहीं है भाई, भाई आंवला पाउडर डाल दो। अब क्या पड़ने जा रहा है भाई, कमाल की चीज होने जा रही है। हल्दी, हल्दी से बाल काले होते हैं भाई, ये तो बिल्कुल सच मान लीजिए आप, ठीक है। हल्दी में पता नहीं कौन सा विटामिन होते हैं भाई, हल्दी में इतना ज़्यादा हल्दी इस समय पे वायरल चल रही है बालों के लिए। तो मैंने कहा भैया दो तीन बार मैंने लगाया अपनी बेटी के, उन्होंने इतनी तारीफ करी कि माँ बिल्कुल सही है। हल्दी में आप अगर मतलब हल्दी को भून लीजिए, दही में लगा लीजिए, दही में डाल के लगाइए, किसी भी चीज़ में एलोवेरा में डाल के लगा लीजिए, तो बहुत ही अच्छी चीज़ होती है हल्दी आपके बालों के लिए और डैंड्रफ के लिए, दो मुँहे बालों के लिए, बाल अगर मतलब कोई इन्फेक्शन हो गया है उसके लिए। देखिए हल्दी भून कर मैंने एकदम उसको त्राही त्राही कर दिया है, बिल्कुल देखिए आग निकल रही है, ठीक है। अब ये इसको लोहे की कढ़ाई मैंने डाल दिया क्योंकि और चीज़ें पड़ेंगी ना तो तवे में तो नहीं हो सकता, ठीक है।
तो इसलिए अब मैं लोहे की कढ़ाई, और लोहे की कढ़ाई में हल्दी कोई भूनो ना कोई चीज़ तो बिल्कुल ढलंगती रहती है। अब जो आंवला मैंने नहीं भिगो के रखा था दो तीन दिन पहले, अब इसी को इसमें डाल दिया है। अगर आप हल्दी भून रहे हो, जब तक आप उसमें कोई ठंडी चीज़ नहीं डालोगे, जैसे एलोवेरा या कोई चीज़, तो आप वो आग बुझेगी ही नहीं। अब इसी में जो चुकंदर और मेथी, जो सारी चीज़ें मैंने पीसी थी ना, छाना था, वो चुकंदर का पानी और मेथी का पानी और वो सारी चीज़ें इसमें मैं डाल दूंगी, ठीक है। अ, अनार, अनार था ना, तीन चीज़ था, तो इसका पानी मैं इसी लोहे की कढ़ाई में डाल दूंगी। और भाई अब क्या करना भाई, थोड़ा सा पकाऊंगी, ठीक है। पकाने का मज़ा ही कुछ और है भाई। डाई बनाओ, बड़े मन से बनाओ कि लगे कि हाँ मैंने कुछ बनाया है, ठीक है। लगातार कलछुल आपकी चलती रहनी चाहिए क्योंकि ये चिपकने लगता है, तो इसलिए धीमे आंच कर दीजिएगा और इसको जो है धीमे धीमे करके पका लीजिएगा। ये इसको जानते हैं दोस्तों, आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं, अगर ज़्यादा बना लीजिए फ्रिज में भी रखिए। किसी भी उम्र में कोई केमिकल इसमें नहीं है कि मतलब बच्चे भी नहीं, और जानते हैं बाल बढ़ लंबे भी करेगा, बाल घने भी करेगा, क्योंकि सारी चीज़ें ताकतवर हैं। बाल काला करने के तो पीछे कम पड़िए, वो तो काले हो ही जाएंगे, लेकिन थोड़ा घना करो, थोड़ा लंबा करो, थोड़े कायदे के बाल कर लो तो ही सही अच्छे लगते हैं, ठीक है। और होगा कैसे, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसी चीज़ें बनाएं, चुकंदर लगाएं, मेथी लगाएं, प्याज का रस लगाएं। एक इसको एक से डेढ़ दो दिन के लिए मैंने रख दिया है। कढ़ाई खुल रही भाई, देखिए पूरा पानी दो दिन में पूरा पानी क्या हुआ ना, सूख लिया, पूरा पानी पी गया। हल्दी थी ना, हल्दी ने पूरा पानी पी लिया, इसका सब सूख गया है, गाढ़ा हो गया। कुछ तो भाई क-, किसी बर्तन में कोई चीज़ भर के रख दीजिए तो थोड़ा बर्तने लगता है, पी जाता है, तो हवा हवा चलती रहती किचन में, उससे जो है सूख गया। लेकिन गाढ़ा बहुत ही अच्छी डाई बन करके ये तैयार हो चुकी है। अब इसको छानने वानने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है, बिल्कुल मत छानिएगा, बस आप इसको निकाल लीजिए, मतलब किसी कटोरी में निकाल लीजिए। ये देखिए कमाल की डाई बन गई दोस्तों। बस यही कहूँगी ना कि अगर मेरा काम अच्छा अगर आपको लगे तभी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लेकिन करिएगा ज़रूर प्लीज़ दोस्तों, करिएगा ज़रूर, ठीक है। ठीक है, अब देखिए इसका टेक्सचर देखिए क्या कमाल का है। और अपने बालों में भाई कैसे लगाना है मैं लगा के जरूर दिखाऊंगी। मैं तो बिल्कुल, मेरी तो जान निकली जा रही है इसको लगाने के लिए, भाई मेहनत करी है और मैं भी तो देखना चाहती हूँ कि क्या कमाल बालों में आता है। अपनी बेटी के लगाया था, अपने लगाया था, ठीक है। लूट मच जाती जब ऐसे डाई मैं बनाती हूँ तो मेरे घर में, भाई मुझे लगा दो, लोगों को लगता है बाल चाहे ही मतलब काले ना हो, लेकिन भाई इतनी सारी चीज़ें अच्छी पड़ी हैं, मजबूत तो हो ही जाएंगे और वो होता ही होता है। और बाल सफ़ेद बाल काले भी होते हैं, ठीक है। अब इस तरह से इसको लगाइए। अब जो कढ़ाई बची ना उसमें पानी डाल दीजिए, बिल्कुल छोड़िएगा नहीं दोस्तों, पूरी हर तरीके से इसको पूरा साफ करके लगा लीजिए। कॉटन लीजिए, कॉटन, कॉटन से अपने जो जड़ है ना उसे पूरा चुआ चुआ के पूरा मतलब पूरा अंदर तक पानी जाने दीजिए, रोम छिद्र के अंदर। ऐसा ताकतवर पानी जब जाएगा ना अंदर तभी तो कमाल करेगा आपके बालों में। बहुत अच्छी तरीके से आपको इसमें लगाना है दोस्तों, पूरे जड़ में लगा लीजिए, बाल नीचे के सफ़ेद हैं उसमें लगा लीजिए और चार से पाँच घंटे आपको रखना है। रख सकते हैं तो पूरी रात रखिए, मैं तो चाहूँगी कि आप पूरी रात रखें, उसके बाद आप बाल को धो दीजिएगा, मज़ा ही आ जाएगी। बाय बाय दोस्तों, वीडियो को शेयर जरूर करें।